Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज हम इस वीडियो में Supreme court के EWS केस के बारे में चर्चा करेंगे, जिसके कारण 21 की Counseling काफी दिन तक होल्ड पर रही थी। उसका डिसीजन भी रिजर्व रख लिया गया है और उसकी नेक्स्ट हियरिंग डेट भी आ चुकी है। साथ में हम मद्रास हाई कोर्ट के एनएमसी वाले केस की भी चर्चा करेंगे कि उसका डिसीजन कब तक आएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि अगर आप Counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। All India quota, state, AYUSH, veterinary, MBBS, BDS, Central Pool Quota सभी के लिए ये बुक अवेलेबल है। ये बुक आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। इसमें मैंने थ्री इयर्स की cut off, seat matrix, fees structure, service bond के बारे में जानकारी, आपको 2022 में कैसे चॉइस फिल करनी है उसके बारे में जानकारी, हर एक स्टेट के Counseling प्रोसीजर के बारे में जानकारी दे रखी है। इसको आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे। आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। अब हम बात करें Supreme court में चल रही EWS केस के बारे में, तो इस केस की हियरिंग सेवनटीन्थ अगस्त 22 को थी। दोनों पक्षों की आर्गुमेंट सुनने के बाद इसके फैसले को रिजर्व रख लिया गया है। सोलिसिटर जनरल द्वारा पीजी की Counseling डेट का हवाला देते हुए कहा कि पीजी की Counseling फर्स्ट सितंबर से स्टार्ट होने जा रही है, इस कारण इसका डिसीजन फर्स्ट सितंबर से पहले आना जरूरी है। इस पर बेंच ने कहा कि हम इसके लिए एक से दो वीक का समय लेंगे और फाइनली अभी थर्टी अगस्त 22 को ये डेट अनाउंस कर दी गई है। यानी इस केस का डिसीजन थर्टी अगस्त 22 को आ जाएगा। तो जैसे भी इसका कोई डिसीजन रहेगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। अब बात करें मद्रास हाई कोर्ट के एनएमसी रूल के केस के बारे में, जो तमिलनाडु और पौंडीचेरी के डीम्ड और private medical college द्वारा फाइल किया गया था। तो इसकी भी हियरिंग डेट सेवनटीन्थ अगस्त 22 को थी और इसका भी डिसीजन रिजर्व रखा गया है, मगर अभी तक इसकी डिसीजन सुनाने की डेट नहीं दी गई है। इसमें एक दो वीक का समय लग सकता है, सॉरी एक वीक का समय लग सकता है, यानी ये डिसीजन 25 या फिर 26 को आ सकता है और इसका मालूम डिसीजन डेट से एक दिन पहले ही चलेगा, क्योंकि दूसरे दिन की कॉज लिस्ट में ये केस लिस्टेड होगा। अभी इस पर कोई फर्दर हियरिंग नहीं होगी, इसका डायरेक्ट डिसीजन ही सुनाया जाएगा। जनरली ऐसे केसेस में बेंच द्वारा एक वीक का समय लिया जाता है और मंडे को एडिशनल सॉलिसिटर जनरल द्वारा एक्सपर्ट कमेटी की रिपोर्ट सबमिट की जाएगी, उस पर विचार होगा, उसके बाद डिसीजन 25 से 26 अगस्त तक आ सकता है। डिसीजन डेट कुछ भी रहे, लेकिन इतना तय है कि फर्स्ट सितंबर से पहले पहले ये फाइनल होगा, क्योंकि पीजी की Counseling फर्स्ट सितंबर से स्टार्ट होने जा रही है और ये रूल यूजी व पीजी दोनों के लिए है। तो ये जानकारी थी दोनों केस की अपडेट के बारे में, और कोई इसके बारे में जैसे ही अपडेट मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।